कि नमस्का दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त संजीब गुसाई आज एक बार फिर से आपको लेके आया हूँ डियाइटी के पास जो हो रही है हमारी प्लॉटिंग वह दिखाने जो कि है मैं एम्डीडीए अप्रूवड 173 विगास के अंदर यह प्लॉटिंग है इनिशल हमने अभी 60 विगा में एम्डीडीए का अप्रूवल लिया है और उसको हम प्लॉटिंग करने है फेस बन के अंदर तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो मैं अभी डियाइटी कॉलेज के साथ में ही खड़ा हूं बिल्कुल साथ में डियाइटी कॉलेज है इससे पहले आइमस कॉलेज है पैसल वीट और यूनिवर्ड स्कूल है यह वीडियो बनाने का रीजन दो है एक जो मैंने पहले वीडियो बनाई थी तो कई लोगों ने बोला जी आपने डियाइटी के बा जाता हूं कि एक मैंने के अंदर साइट के अंदर कितनी डेवलप्मेंट हो गई है जो मने पहले वीडियो बनाई थी और अब वीडियो जो बनाई है उसमें कितना डेवलप्मेंट हो चुका है तो आए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों हम डियाइटी कॉल कर दो कर दो करेंगा। कई लोगों का ये डाउट रहता है कि ये सडक छोटी है शायद दो गाड़िया पास नहीं हो सकती तो ऐसा कुछ नहीं है काफी छोड़ी सडक है अराम से दो गाड़िया पास हो सकती है इनफेक्ट दो गाड़िया तो इस पुल पर भी पास हो सकती है आप ये देखिए कि ये साइड में गाड़ी पाक हो रखी है और उदर भी हो रखी उसके बावजुद कितना स्पेस है मैं अराम से लिकल पा रहा हूँ ये डिटी की बॉंडरी साथ साथ चल रही है हमारे अब देख सकते हैं दो गारी आई अराम से पास होगी और ये हमारी साइट यहां से स्टार्ट हो जाती है ये मेफेर का बॉड आपको दिख रहा होगा मैं जूम करके दिखा देता हूँ आपको थूड़ा साथ ये अरो बना होगा है बेफेर हाइलेंड इधर से ही हमारी साइट स्टार्ट हो जाती है दोस्तों पहले वाली वीडियो मैंने यहीं खड़े होके बनाई थी चुकि इस रोड पे अभी काम चल रहा है 40 फिट का रोड है ये एंट्री रोड और ये साथ में DIT की बाउंडरी है जैसा मैंने बताया कि DIT विलकुल एडजोइंड है और DIT की बाउंडरी के साथ ही हमारा प्रोजेक्ट स्टार्ट हो जाता है तो आईए देखते हैं अब हमारी साइट पे कितना काम हुआ है आप देख सकते हैं हैं सही लाज्ट टाइम अगर आपने देखा हो तो अब ये नालिया बनने का काम शुरू हो गया है साथ में ये हमने बोटल पाम के पेड लगा दी है रोड का काम श्टार्ट हो रखा है इसमें और अंदर देखते हैं क्या क्या हुआ है तो दोस्तों देखिए साइट पे प्रॉपर काम चल रहा है और ये 40 वीट की रोड पे लाज्ट टाइम जब मैंने दिखाया था तो इसमें सिर्फ रोड प्लेन की थी अब डामरी करेंग भी हो चुका है और उसके साथ में हम लोगों ने ये नाली का काम भी शुरू कर दिया आईए एक बारी मैं गाड़ी से नीचे उतर के आपको दिखाते है दोस्तों देखिए कितने डीप है ये और चोड़ी नाली आया है प्लोट्स का मार्केशन तक कर दिया गया है आप देख सकते है ये जो लाइन डाल रखी है इसके साथ में एक ये आप देखेंगे तो ये सरिया ये दिखाया हुगा है ये लाइन के साथ-साथ ये डी मार्केशन है प्लोट की ये पूरी साइट पे डाला था आप देखेंगे जैसे यहाँ पे भी एक सरिया ये दिखता है ये इसका फ्रेंट है और ये दूसरा प्लोट की डी मार्केशन हो चुकी है नालिया बन चुकी है आगे हमने ग्रीन बेल्ट का इस पे सोड़ दिया है रोड पे जैसा की मैंने आपको बताया कि डामरी करन हो चुका है साइट पे बहुत तेजी से काम हो रहा है और हमारे पास जो प्लोट्स हैं वो भी बहुत लिमिटीड रह गए है जो लोग मेरी ये वीडियो आज पहली बारी देख रहे हैं उन लोगों को मैं बता दूँ ये जो सामने बिल्डिंग दिख रही है या IMS कॉलेज है और वो पीछे जो आगे दिख रहा है वो DIT कॉलेज है ये वाला ये IMS कॉलेज है इसके बैक साइट में आप देख सकते हैं हयाद दिख रहा होगा वो फाइफ स्टार होटल है हयाद जैसे जैसे आगे जाते जाएंगे आपके अपनी राइट साइट में अंतारा की बिल्डिंग दिखेगी ये बोला माराज जी का आश्रम है और जो ये सामने कंस्ट्रक्शन हुई हुई बिल्डिंग दिख रही है ये सीनियर सिटीजन लिविंग का एक प्रोजेक्ट आ रहा है इडैन जो की पुरकुल रोड पे है अगवनपूर जैसे मैंने आपको बताया 173 बीगा की ये साइट है हमारी इंटिग्रेटी टाउन्शिप जो हम बना रहे हैं जिसमें अभी फर्स पेस पे 60 बीगास के अंदर हमारे अम्डी डिये का एप्रूवल है और उसी पे हम काम कर रहे हैं 360 डिग्री हिल दिखती है आपको तो दोस्तो बिल्डर की रैपोटेशन और काम करने की तेजी का अंदाजा आप लगा सकते हो कि हमने एक महिने के अंदर देखे कितनी तेजी से और कितना काम कर लिया पूरे प्रजेक्ट के हम और्डरी वॉल कर चुके हैं पुष्टा लगा चुके हैं साथ में यह देखिए नाली की खुदाई होगा काम और नाली इंफेक्ट बना भी दी हैं कई जगे तो यह काम तेजी से चल रहा है जैसा कि मैंने आप लोगों को पुरानी वीडियो के अंदर भी काहा था कि मात्र दस मिनिट के अंदर आप यहां से पैसेफिक मॉल पहुँचते हैं मैक्स होस्पिटल पहुँचते हैं डियाइटी कॉलेज और आईएमेस तो बिल्कुल एडजॉइंड है तो मात्र दो-तीन मिनिट में आप यहां पहुँचते हैं सीयम हाउस यहां से मात्र पंदरा मिनिट की ड्राइब पे है आप कलॉक टावर 20-25 मिनिट पे पहुँचते हैं ठ्रैफिक के उपर रहे गई हैं अगर 20-25 मिनिट मैक्सिमम मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेता स्कूल कॉलेजिस होस्पिटल सब नियरबाई है चार पास तो आपको स्कूल मिल जाते नियरबाई पैसल विड हो गया यूनिवर्ड हो गया आरियन स्कूल हो गया नीचे स्कॉलर सॉम हो गया जियाडी कॉलेज हो गया IMS और DIT कॉलेज हो गया तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको यह टाउंशिप है हमारी मेफिर हाइले यह पहले भी आपको दिखाई थी और आज दिखा रहे का मोटिफ सिर्फ और सिर्फ इत्वा ही था कि एक तो हमारे पास प्लॉट स्पॉत लिमिट जहां आसपास कॉलेज हो स्कूल हो माल हॉस्पिटल सब नियरबाय हो तो यह रीजन था इस सुसाइटी का मेरे को दुबारा से विजिट कराने का और साथ ही साथ मैं यह दिखाना चाहता था कि बिल्डर ने एक महीने के अंदर और क्या-क्या काम कर दिया जैसा कि मैंने पह आप वैली देख रहे हैं यह green forest है यह हमेशा green रहेगी वो सामने हयात होटल दिखता है इस मसूरी रोड पे आपको दो होटल मिल जाते हैं एक JW Merit का है और दूसरा हयात है साथ मैं IMS College है और DIT College है तो दोस्तों आप प्रोजेक्ट को देखके उसकी location को देखके जो आसपास क locations है जैसे कि जो daily uses के लिए हमें समान लेना हो बच्चों को school पढ़ाना हो college पढ़ाना हो mall जाना हो या फिर अपना medical check-up कराना हो तो max hospital बिल्कुल नियर भाए है दोस्तों आशा करता हूं मैं आप लोगों को मेरा यह आज का वीडियो पसंद आएगा किसी भी भाई की किसी की कोई queries हूँ तो मेरा number नीचे आएगा आप मेर को call कर सकते हैं मेर से वो सारी अपनी जो भी आपकी inquiries है उसको clarify कर सकते हैं मैं आपका दोस्त संजीब गुसाई नमस्कार